नमस्कार, स्वागत है आपका best kidney diet channel stop kidney dialysis में, जहां हम आज आपको बताने वाले हैं सहजन के पेड़ की पत्तियां फॉर kidney patient. चलिए समय खराब न करते हुए जानते हैं कि सहजन के पेड़ की पत्तियों से आप कैसे रख सकते हैं किडनी को हेल्दी और कैसी हैं सहजन की पत्तियां kidney patient के लिए। सहजन के पेड़ की पत्तियां यानी Moringa Leaf का यूज हजारों सालों से Ayurvedic medicine को बनाने के लिए किया जाता रहा है, लेकिन अब सहजन की ताज़ा पत्तियों की तुलना में इसे सुखाकर पाउडर के रूप में ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। आपको बता दें कि इसमें विटामिन, खनिज पदार्थ, antioxidant, chlorophyll और amino acid पाए जाते हैं जो आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होते हैं। आयुर्वेदिक शोध में पाया गया कि सहजन की पत्तियों में protein, vitamin C, beta carotene, calcium, potassium और antioxidant के अलावा ascorbic acid, folic और phenolic मिलता है। इतना ही नहीं, इसमें लगभग 40 से अधिक प्रकार के antioxidants पाए जाते हैं। यही नहीं, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेशन गुण भी इसमें होते हैं जो किडनी को स्वस्थ रखने के लिए बहुत ही फायदेमंद माने जाते हैं। तो चलिए जानते हैं कि सहजन के पेड़ की पत्तियों से आप कैसे रख सकते हैं किडनी को हेल्दी और क्या किडनी के पेशेंट कर सकते हैं इसका सेवन। अगर आप बढ़ते वजन से परेशान हैं और वजन घटाने की कोशिश में लगे हुए हैं तो अपनी डाइट में सहजन की पत्तियों को जरूर शामिल करें। सहजन की पत्तियों में क्लोरोजेनिक एसिड और एंटी ओबेसिटी जैसे गुणों का कॉम्बिनेशन बढ़े हुए वजन को कम करने में हेल्प कर सकता है। और आप तो जानते ही हैं कि जितना आपका वेट कम होगा उतना ही आपकी किडनी का फंक्शन बेहतर होगा। सहजन की फली और छाल के अलावा इसकी पत्तियां भी डायबिटीज के मरीजों के लिए बहुत फायदेमंद साबित होती हैं। इनमें एंटी डायबिटिक गुण पाया जाता है जो डायबिटीज पेशेंट की बॉडी में शुगर के लेवल को कंट्रोल करने में हेल्प करता है। आपको बता दें कि ब्लड शुगर के इंक्रीज होने से भी किडनी डैमेज हो सकती है। अगर आप किडनी को डैमेज होने से बचाना चाहते हैं तो आपका ब्लड शुगर लेवल भी कंट्रोल होना चाहिए। सहजन की पत्तियों में ऐसे कई न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जो आपकी बॉडी के इम्यून सिस्टम को पावरफुल बनाने में हेल्प कर सकते हैं। इसलिए अपने इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करने के लिए सहजन की पत्तियों का सेवन करें ताकि किडनी रोग से भी बचा जा सके। antioxidants की अच्छी मात्रा मौजूद होने के कारण सहजन की पत्तियों का सेवन आपकी बॉडी में इन्फ्लेमेशन यानी किडनी सूजन के कारण होने वाली परेशानियों में रिलीफ दिलाता है। इसके अलावा सहजन की पत्तियां हार्ट को हेल्दी रखने के साथ ही किडनी को कई रोगों के खतरे से भी बचाती है। पेट की कई समस्याओं के लिए सहजन की पत्तियों का यूज करना बहुत ही फायदेमंद होता है। आपको बता दें कि पेट या पीठ का दर्द और साथ ही किडनी में इन्फेक्शन के खतरे को कम करने के लिए सहजन की पत्तियों का सेवन लाभदायक माना जाता है। सहजन की पत्तियों में एंटी अल्सर गुण होते हैं जो पेट, पीठ के दर्द और किडनी इन्फेक्शन के कारण होने वाले दर्द से रिलीफ दिलाते हैं।
जहां तक सवाल है कि सहजन के पेड़ की पत्तियां कैसी हैं किडनी रोगी के लिए, तो आपको बता दें कि किडनी रोगी को सहजन का सेवन नहीं करना चाहिए। सहजन की पत्तियां किडनी को स्वस्थ रखने के लिए उपयोगी हो सकती हैं, लेकिन किडनी रोगी को सहजन का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लेनी चाहिए।